असिस्टेंड अक्टेंड अक्टेंड एक्टा डिटेज़ सब्सक्रावे अप्लाइग कर सकते हैं वीडियो में आप सारी डिसकस की जाएगा आप चाहिए उसके साथ साथ एक अडिशनल डिग्री और चाहिए वह भी मैं आपको बताऊंगा वीडियो में आपको उल्लाइन अप्लाइए करना है सारी वीडियो में डिसकस के जाएगे तो वीडियो को एंड तक देखते रही है हलो कोईस वेलकम बैक टू माझ चैनल आई मेर्फेंड शुबं तो जैसे कि आप देख रहें उसके पर उत्तराखंट सब्सक्राइब करना है क्या वीडियो को एंड तक देखेगा बिल्कुल बिसक्प मत करिएगा और आप नए हो आप नवी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं आज की वीडियो हमारे उन दोस्तों के लिए जिननों जो कॉमर्स बैक्राउंड से ब्लॉंग करते हो जो अकाउंटेंट है उनके लिए आज के वीडियो बहुत स्पेशल होने वाली है तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो अकाउंटेंट और बहुत सारी पोस्त है ज आज से अकाउंटेंट तो आप देख सकते हो गाइस मल्डीपल वेकंस तो हर कोई जो हमारे दोस्तों है वह कि अपलाई कर सकता है यह सारे पोस्त के लिए अब आगे देखते इंगता है आपको अनलाइन करना है जैसे कि मन यह पर मैंचन कर रखा है आपको ऑलिन अप्लाइ सब्सक्राइब कर लिए और एक चीज और मैं आपको बताऊंगा एट लास तो वीडियो को एंड तक बने रही है बहुत इंपॉर्ट पॉइंट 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 है इसके लावा एक से से सबसे माइस बात करो तो 42 यह तो अगर आपके 42 साल से कम एज है तो आप अप्लाइ कर सकते हो देख तो गाइस जो है 42 यह बहुत जादी एज है तो हमारे जो भी स्थ अकाउंटेंट हैं जो और जो करना चाहते हैं वो कर सकते हैं अप्लाइ करके हो अब बात करते है eligibility की जैसे कि मैंने यहां पर थोड़ चाहर्ट में मेंचिन कर दिया बैशलर डिग्री इन कॉमर्स बीकॉम यानि आपके पास बीकॉम की डिग्री होनी चाहिए आपने अगर बीकॉम इसके लाव पोस्ट वाइस हम क्वालिफिकेशन देख लेते हैं असेस्टेंट अकाउंटेंट के लिए अपके पास इसके स्पीड होनी चाहिए इसके बाद हम बात करते हैं अकाउंटस ओरिटर तो हमारे जो भी फ्रेंट है जो अकाउंटस ओरिटर के लिए मतलब जॉब करना चाहते हैं जो बैलेंशेट ंदेल Meu deposit नहीं देहना मत्द बेसिक लिए किकमे क्या नहीं है तो अगर औरॉडेटर केसाबma साफ जॉब gezmit यह अगर पास बैशल ड prest टीक लेख सकते हो knowledge of Hindi देवनागरी as well बाकी चीज़े जो है more details read notification आपको official website के link नीचे description में मिल जाएगे आप वहां से जाके official website में visit कर सकते हो next post के बात करते है असिस्टेंट review officer यह असिस्टेंट review officer के लिए अप्लाई करोगे तो bachelor degree in commerce वह अगेन आपको मैंने बता है यह mandatory subject है यह mandatory डिगरी है basically कि बीकॉम की डिगरी आपके बस होनी चाहिए इसके अलावा कुछ भी up and down हो सकते है तो आप देख सकते हो and computer Hindi English typing आपको typing आनी चाहिए हिंदी यह इंग्लिश में accountant यह accountant women's welfare के लिए अप्लाई कर रहे तो आपके आप सिर्फ बीकॉम की डिगरी होनी चाहिए बट मैं आपको लोगों को बोलूँ हो कि आपके typing भी थोड़े इच्छी होनी चाहिए क्योंकि में भी हो लगता वह typing भी आप से consider कर वा ले क्योंकि बात की चीज़े जो details में है वह सारी चाहिए नोटिफिकेशन में आपको मिलेगी कैशियर और असिस्टन अकाउंटेंट के लिए अब अप्लाइ करना चाहिए को तो गाइस वन्स अगेन बैशलर डिगरी इन कॉमर्स वीकॉम यानि आपके बस वीकॉम की डिगरी होनी चाहिए इसके साथ साथ नौलेज और बुक अकाउंट स्किपिंग की भी नौलेज होन की अब बहुत ही इसके वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाली है क्योंकि जैसे कि मैंने आपको सारी चीजे बताई कि जितने वीकेंस है सब बीकॉम लेवल की है और सब अकाउंटेंट्स की है जो भी हमारे दोस्त जॉब करना चाहते है आपको अप्लाइग कर सकते है वहा जो भी हमारे दोस्त अप्लाइग कर रहे है अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बैल आकन को प्रेस करते हैं अब डेली बेसिस पर गवर्मेंट जोच रेलेटेड वीडियो अपने चैनल पर अप्लोड करते हैं और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेर जूर करना गाइस तो अल बेरी बेस्ट वर मैंसाइड और तक यू फर वाशिंग दे वीडियो